Hello student, welcome to my YouTube channel R N education foundation. हम आपको पढ़ा रहे थे इसके पहले लेसन टू, जो आप अच्छे से पढ़ भी चुके हो और समझ भी चुके हो, वो ख़त्म भी हो चुका है, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर फिर भी प्रॉब्लम हो रही है तो आपके पास कमेंट्स बॉक्स है, उसमें मैसेज कर सकते हैं, हाँ इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम या कोई क्वेश्चन जो छोड़े थे नहीं सॉल्व कर पाए तो आप उसको कमेंट्स बॉक्स में मैसेज कर दिए। क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का इस ये नंबर क्वेश्चन है, आपको हम जरूर बता देंगे, उससे आपको कोई टेंशन नहीं रह जाएगा। और मेरे साथ जुड़े रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, आपको कोई समस्या नहीं हो। आज हम एक नया लेसन पढ़ने जा रहे हैं, संख्या पद्धति, यानी अध्याय वन है। अध्याय टू आपने पीछे पढ़ा था, तो क्योंकि क्लास एट में पढ़ा था तो इसीलिए हमने थोड़ा सा उसको तुरंत ले लिया ताकि आपको वो यादें ताज़ा रहे, इसीलिए हमने ले लिया। अब हम पहला लेसन लेने जा रहे हैं संख्या पद्धति। जो संख्या पद्धति है वो आसान सा लेसन है, आप देख रहे हो संख्या प्लस पद्धति, यानी संख्या का मतलब आप जानते हो कि एक दो तीन चार ये जो संख्याएं होती हैं उन्हीं के बारे में हमें पढ़ना है और उनको कैसे निरूपण करते हैं, संख्याएं कौन-कौन सी होती हैं, यानी संख्याएं सब तो पढ़े हो लेकिन उनको अलग-अलग भागों में बांट के पढ़ा गया है, तो हम उन भागों को पढ़ते हैं और अच्छे से समझते हैं ताकि इसमें आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। आने वाले क्लास में भी और अपर क्लास में जाओगे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस मेरे साथ जुड़े रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। आइए संख्या पद्धति। तो संख्या पद्धति सबसे पहले इसको इंग्लिश में बोलते हैं numbersystem. क्या बोलते हैं इंग्लिश में? numbersystem. यानी numbersystem हम पढ़ेंगे तो numbersystem यानी संख्याएं जो हो गई वो कैसी, कौन-कौन सी संख्याएं होती, क्योंकि अभी आगे चल के आपको बहुत सारी मिलेंगी ऐसे तो आप समझ ही नहीं पाओगे। संख्या बोल दिया जैसे पूर्णांक बोल दिया, आप नहीं जानते होगे तो पूर्णांक को नहीं समझ पाओगे। ठीक है, हमने कहा पूर्णांक, पूर्णांक कहा, इसके बाद परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, वास्तविक संख्या कहा। संख्या तो आप जानते हो लेकिन वास्तविक नहीं जानोगे तो वो चीज़ हमें सीखना पड़ेगा, अच्छे से समझना पड़ेगा। अगर ये समझ लिए तो इस लेसन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली। तो चलिए हम इनको पढ़ते हैं। संख्या पद्धति, तो संख्या पद्धति numbersystem नहीं संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे। तो हम एक न्यू पेज ले लेते हैं जिसको अच्छे से पढ़ते हैं कि संख्या पद्धति के बारे में। हमें लेसन का नाम जो है संख्या, एक थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं, संख्या पद्धति, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? numbersystem.
देखो numbersystem के बारे में हमें पढ़ना है, तो जो संख्याओं का उदय हुआ वो प्राचीन काल से ही उदय हुआ कि आज नई संख्याएँ कैसे मिल गई। तो पहले जब होता था आदिमानव के काल में तो हम संख्याओं को कैसे प्रयोग करते थे, क्योंकि उस समय व्यक्ति कोई पढ़ा लिखा नहीं होता था। तो जो सबसे पहले हम क्या करते थे, किसी भी संख्याओं को गिनने के लिए प्रयोग करते थे तो प्राकृतिक संख्या, यानी जो हमें अगर कोई आता था, जैसे हमने कहा ये चार गेंद रखी है, तो चार गेंद को रखने के लिए यहाँ पे ऐसे है, तो हम एक दो तीन ऐसे करके नहीं गिन पाते थे, बाद में वो विकसित हुई, लेकिन हम इसको काउंट करना सीखते थे, एक दो तीन चार, ये चार हो गया, या और ऐसे पड़ा पाँच छः सात, तो ये क्या हो, संख्याएँ गिनी गई ना, यानी पाँच छः सात या आठ हो गई। तो ये क्या गिनने के लिए, तो जो संख्या हम केवल प्रयोग करते हैं वो गिनने के लिए, वही हमारी क्या है, प्राकृतिक संख्या। अब कौन कौन सी है उसको हम समझते हैं कि हमारी प्राकृतिक संख्याएँ क्या है, इसको हम रफ कर देते हैं फिर अच्छे से समझते हैं। तो सबसे पहले जो संख्याओं का उदय हुआ वो कौन सी संख्या, प्राकृतिक संख्या। तो नंबर एक है प्राकृतिक संख्या, क्योंकि इसको समझना होगा प्राकृतिक संख्या। इसको इंग्लिश में जो बोलते हैं naturalnumber, N A T U R A L, naturalnumber. यानी आप सिंपल सी भाषा में कहते प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं, यानी जो संख्याएँ गिनने के लिए प्रयोग की जाती है वही हमारी क्या है, प्राकृतिक संख्या है। अब प्राकृतिक संख्याएँ कौन-कौन सी होती है चलिए जान लेते हैं। इनमें क्या है, एक मिल गया ये प्राकृतिक संख्या, दो है ये भी है, तीन है ये भी है, चार है ये भी है, पाँच है ये भी है, छः है ये भी है, सात है, ऐसे आप कोई भी संख्या ऐसे लेते हुए चले जा सकते हो। तो ये सारी क्या है, प्राकृतिक संख्या है। इन्फिनिटी मतलब अनंत तक कोई भी संख्या आप ले सकते हो, इन्फिनिटी हमने बना दिया। तो ये क्या है, प्राकृतिक संख्या, यानी जो संख्या हम गिनने के लिए प्रयोग करते हैं वो हमारी प्राकृतिक संख्या है, जैसे एक दो तीन चार पाँच। अब इसी के बाद दूसरी संख्या आती है जिसको हम बोलते हैं, इसमें याद रखना जीरो नहीं है, यानी याद रखना अगर कह दिया जाए zero not equal to N, N का मतलब इसको हम क्या कर सकते हैं, एन से प्रदर्शित, कहीं एन मिल जाए तो जीरो जो होता है वो प्राकृतिक संख्या में नहीं होता है। देखो कहीं है नहीं है, दस रहेगा, एक के बाद जीरो है, लेकिन ये संख्या जीरो नहीं होती है। याद रखना प्राकृतिक संख्या में जीरो नहीं होता, ये हमेशा याद रखना कि ये पूछा जाता है क्या जीरो प्राकृतिक संख्या है, कहोगे नहीं। आगे फिर हम दूसरा इसमें पढ़ते हैं, दूसरा क्या है, पूर्ण संख्या। अब पूर्ण संख्या क्या है इनको देखते हैं, तो सेम वही चीज है, इसको होल नंबर्स बोलते हैं।
इंग्लिश याद कर लेना, थोड़ा सा जरूरत पड़ेगी ऐसे। तो होल नंबर्स, अब होल नंबर्स क्या होते हैं? सभी नेचुरल नंबर्स जो होते हैं होल नंबर्स होते हैं। कैसे? जैसे आपने देखा कि अगर जीरो हो जाए, इसके बाद वन आ जाए, फिर टू आ गया, फिर थ्री आ गया, फिर फोर आ गया, फिर फाइव आ गया, फिर सिक्स, फिर सेवन एंड वन, ये भी इन्फिनिटी तक जाएगा। क्या ऐड किया गया? जीरो, यानी जीरो से जो संख्या प्रारंभ होती है वो क्या है? पूर्ण संख्या है। तो पूर्ण संख्या है कहाँ से? जीरो वन टू थ्री। अर्थात आपसे एक शब्द कहा जाए, क्या सभी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या है? जी हाँ। क्यों? क्योंकि प्राकृतिक संख्या कहाँ से चालू हुई? अगर हम बात करें कि प्राकृतिक संख्या ध्यान से देखो यहीं से तो है, ये क्या है? नेचुरल नंबर है, यही तो है, एक दो तीन चार, तो सभी प्राकृतिक संख्या क्या है? पूर्ण संख्या है, आसानी से कह सकते हो। क्या जीरो प्राकृतिक संख्या है? नहीं। क्या जीरो पूर्ण संख्या है? हाँ। जीरो क्या है? पूर्ण संख्या। क्या है एक प्राकृतिक संख्या? हाँ। क्या एक पूर्ण संख्या? हाँ। तो ऐसे आप कह सकते हो। ये आपको डिवाइड, इसका जो अलग अलग बंटवारा है वो आपको पढ़ना पड़ेगा और याद रखना पड़ेगा। अलग अगले क्लास में आपको या इसी क्लास में भी ज़्यादा जरूरत पड़ेगी और आने वाले क्लास में भी पढ़ोगे। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लिए होगे। तीसरा नंबर हम पढ़ते हैं। तीसरा जो है वो जो संख्या है वो बहुत आसान वाली संख्या है, पूर्णांक संख्या। पूर्णांक संख्या इसको बोलते हैं इंटीजर। अब इंटीजर्स क्या होते हैं? इंटीजर्स जैसे आपने जीरो ले लिया, जीरो हो गया, ये वन हो जाएगा, फिर ये टू हो गया, इसके बाद देखो थ्री हो जाएगा, फिर फोर हो गया, फिर फाइव हो गया, फिर सिक्स हो गया एंड सो ऑन, ऐसे ये हो जाएगा। अब देखो अभी तो आपने देखा नेचुरल नंबर और होल नंबर्स दोनों ऐड हो गए, लेकिन इसी के साथ और ऐड हो जाता है क्या? माइनस वन, ऋणात्मक भी तो होती है, माइनस टू, माइनस थ्री, फिर minus four, minus five, minus six and so on, ऐसे चला जाएगा। तो देखो इसमें निगेटिव वाली और पॉजिटिव वाली दोनों संख्याएं जब ऐड हो जाए तो उन्हीं को हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पर पूर्णांक संख्या, यानी प्लस में अगर ऐसे लिखा या ऐसे करके लिख दिया जाए कि जीरो प्लस माइनस एक प्लस माइनस दो प्लस माइनस तीन हो जाएगा, प्लस माइनस चार और फिर प्लस माइनस पाँच हो जाएगा, प्लस माइनस कितना, ये छः हो जाएगा। तो अगर ये सारी संख्याएं मिल जाए प्लस माइनस करके तो हम इनको क्या बोलते हैं, पूर्णांक संख्या। अब पूर्णांक संख्या में दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से, एक धन पूर्णांक होता है, दूसरा ऋण पूर्णांक होता है। एक हम इसी में पढ़ते हैं फर्स्ट नंबर की धन पूर्णांक।
अगर धन पूर्णांक की बात किया जाए तो धन पूर्णांक में देखो कौन कौन से आ जाएंगे। अगर बात करेंगे धन पूर्णांक के, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये क्या हो, धन पूर्णांक हो गया। और दूसरा जो होता है इसी में ऋण पूर्णांक। अगर इसी में बात करें कि ऋण पूर्णांक, अगर ऋण पूर्णांक की बात करोगे तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five और माइनस कितना सिक्स एंड सो ऑन ऐसे आता हुआ चला जाए। तो आपने देखा कि धन पूर्णांक इसको हम क्या लेते हैं, आई पॉजिटिव से इंटीजर्स, और इसको क्या लेते हैं आई निगेटिव से। अगर कभी आई निगेटिव मिले तो आप याद रखना ऋण पूर्णांक और धन पूर्णांक। तो आपने ये समझ लिया कि धन पूर्णांक कौन से होते हैं और ऋण पूर्णांक कौन से होते हैं, उनको आसानी से हमने लिख भी लिया, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अब इसको एक ग्राफ से हम समझ लेते हैं कि यहाँ पे इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये भी आप ले लिए होंगे। अब चलो इसको थोड़ा सा हम ग्राफ से समझ लेते हैं कि अगर आपको ये मिल जाए तो सबसे पहले कौन सी संख्या हमने बताया था, याद होगा आपको अच्छे से कि प्राकृतिक संख्या, ये तो बताया था प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या कौन कौन सी होती है, आप कहोगे one, two, three and so on, ऐसे चला गया, ठीक। अब इसके बाद देखो दूसरा जो आता है इसी में, अगर हम दूसरे की बात करते हैं, इसी पे दूसरे की बात, दूसरा हमने क्या बताया था आपको कि दूसरा जो बताया था वो पूर्ण संख्या। देखो पूर्ण संख्या में क्या होगा, इसको हमने कहा था एन से लिखो, तो देखो जीरो, अगर इसी में आप क्या कर दो जीरो ऐड कर दो, ये तो जितने हैं ये एक दो तीन चार, जीरो इसमें अलग है तो जीरो और ऐड कर दिया जाए तो वो क्या हो जाएगा, पूर्ण संख्या हो जाएगा। फिर इसके बाद अगला देखते हैं इसी में तीसरा जो है, इनके लिए इनमें जो संख्या है पूर्णांक संख्या, पूर्णांक है। अगर पूर्णांक है तो इसमें क्या ऐड होगा, माइनस वन, क्योंकि जीरो और ये तो ऐड ही हो चुका, तो माइनस टू हो जाएगा और माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस फोर एंड सो ऑन ऐसे हो जाएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, आपको अच्छे समझ में आ चुका होगा कि अभी और भी संख्याएं हैं, लेकिन बस इतना ही इसमें पढ़ते हैं, आगे चल के फिर अभी आपको बताएंगे, क्योंकि यहाँ तक जो अगले हमारा एक्सरसाइज पढ़ना है उसमें इतना ही है। तो थोड़ा सा बस जान ध्यान दो और आप जान जाओ कि आपकी संख्या है। तो सबसे पहले हमने ये बताया naturalnumber एक दो तीन चार, उसमें जीरो ऐड कर दिया जाए तो पूर्ण संख्या, इसके बाद निगेटिव सारे नंबर को ऐड कर दिया जाए तो वो क्या करते हैं पूर्णांक बन जाए। मतलब इसको कहाँ से चलना है, नीचे से बाहर की ओर जाना है। तो सबसे छोटी संख्या प्राकृतिक संख्या, उससे थोड़ी सी बड़ी संख्या पूर्ण संख्या, इन तीनों में अगर बात किया जाए सबसे बड़ी संख्या क्या पूर्णांक। पूर्णांक को हम याद रखना जेड से भी लिखते हैं, इसको डब्ल्यू से लिखते हैं, इसको आप जान ही चुके हो एन से लिखते हैं। तो जीरो क्या है प्राकृतिक संख्या नहीं, जीरो पूर्णांक है, हाँ पूर्णांक है।
और यहाँ माइनस वन पूर्ण संख्या नहीं, माइनस टू पूर्ण संख्या नहीं, क्योंकि ऊपर जो जाओगे ऐसे आप ध्यान देना, आराम से समझ जाओगे, कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाली है कि कोई दिक्कत होने वाली है। चलिए आगे फिर एक हम एक्सरसाइज पे पहुँचते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज समझते जाओ, बहुत ज़्यादा आपको नहीं परेशान होना है कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इसमें समस्या लेनी है ऐसी कोई बात के लिए, और जो होगा आप धीरे धीरे सीखते जाओगे क्वेश्चन के मॉडल से आधार पे, और इनको हम इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली कि कोई दिक्कत होने वाली है कि मेरे साथ जुड़े रहिए, अच्छे समझते रहिए। बस एक बार क्वेश्चन खोल लें, क्वेश्चन कहाँ पे है। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है कि टिपिकल है, बस आपको क्वेश्चन के लिए ये सब आप पढ़ सकते हैं घर पे। 1.1 आ गया, ये है प्रश्नावली। आप परिमेय संख्या पढ़ना है, लेकिन अभी हमें नहीं पढ़ना, वो तो पहले इसको पढ़ के हम खत्म कर लें, क्योंकि जितना हमने सीखा उतना हम समझ जाएं तो आगे। अब एक लिखा है क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, और अभी इसमें परिमेय संख्या भी बाकी है, चलिए उसको भी पढ़ लेते हैं कि परिमेय संख्या क्या होती है, क्योंकि इसमें ऐड किया गया इसलिए हम पढ़ लेते हैं कि परिमेय संख्या है क्या। इतना तो आपको समझ में आ चुका। देखो परिमेय संख्या की परिभाषा, क्योंकि हमें परिमेय संख्या को पढ़ना है तो हम लिखते हैं परिमेय संख्या। देखो परिमेय संख्या क्या होती है, इसको हम क्यू से लिखते हैं, रेशनल नंबर्स बोलते हैं इंग्लिश में। अब परिमेय संख्या क्या होती है, जैसे आपको कोई भी संख्या मिल जाए, यानी कैसे लिख देते हैं, किसी संख्या को p बटा q के रूप में रूप में लिख लिख दिया जाए जाए तो वह एक परिमेय संख्या होगी, परिमेय संख्या होगी। मतलब कोई संख्या होगी, लिख देते हैं परिमेय संख्या होगी, यानी किसी भी संख्या को p बटा q के रूप बटे के रूप में लिख दिया जाए परिमेय संख्या होगी। परंतु एक शब्द याद रखना, परंतु q यानी हर शून्य या q का मान शून्य ना हो, q का मान क्या हो, शून्य ना हो, अर्थात यह हम लिख सकते हैं ऐसे, अर्थात q not equal to कितना, जीरो, यानी q का मान जीरो ना हो, यानी q का मान जीरो ना हो तो वो क्या होती है, हमेशा याद रखना कि ये परिमेय संख्याएं होती हैं। एक चीज और एक यहाँ पे याद रखना, जहां ये जो होगा p कामा q एक क्या होगा, इंटीजर्स, p और q क्या है, एक पूर्णांक है, पूर्णांक है। मतलब कोई भी हो, चाहे माइनस वन प्लस वन, लेकिन ज़ीरो नहीं होना चाहिए। क्यू का मान ज़ीरो ना हो, ये याद रखना कि ये हर क्या हो, ज़ीरो ना हो तो वही हमारा क्या होता है कि एक परिमेय संख्या। और एक चीज़ और याद रखना कि P और Q का एच सी एफ हमेशा एक होना चाहिए, वो तो बहुत नहीं है, इतना याद। अब जैसे आपसे पूछा जाए क्या एक बटा दो परिमेय संख्या, हाँ है, ठीक, ऐसे आपसे पूछ लिया जाए एक बटा तीन, यानी आपसे ऐसे पूछा जाए परिमेय संख्या, तो हमने ये कहा कि एक बटा दो, कहोगे हाँ, माइनस तीन बटा चार परिमेय संख्या, हाँ, फिर पाँच बटा माइनस आठ हो, ये परिमेय संख्या, दो बटा कितना माइनस तीन, क्या परिमेय संख्या, हाँ, ऐसे भी कह दिया जाए माइनस तीन बटा आठ ये परिमेय संख्या है। अब आपसे कह दिया जाए क्या एक परिमेय संख्या, हाँ एक है, दो परिमेय संख्या, क्यों? क्योंकि दो का बटा एक कर सकते हो ना, यानी बटे के रूप में लिखी गई कोई भी संख्या वो परिमेय संख्या होगी। अब आपसे पूछा जाए क्या जीरो परिमेय संख्या है, जीरो हाँ, ये भी क्या है जीरो। आपसे कहा जाए एक परिमेय संख्या, क्यों? क्योंकि जीरो बटा एक कर सकते हैं। अब आपसे एक सब पूछा जाए क्या एक बटे जीरो परिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या नहीं है, परिमेय संख्या नहीं है, यानी याद रखना क्या चीज, संख्या नहीं है। जीरो क्या है, एक बटा जीरो, क्यों? क्योंकि यहाँ देखो Q not equal to zero ना, हर जीरो हो गया, ये परिमेय संख्या नहीं है। तो ये पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यही आपसे कहा गया। तो ये देखो पहले क्वेश्चन का आंसर भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तभी पहले क्वेश्चन हमें बताने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, स्क्रीनशॉट आप ले लिए होंगे। चलिए क्वेश्चन पे आ जाते हैं, और क्वेश्चन पे जब आते हैं अच्छे से समझ लेते हैं। क्या कहा गया, क्या शून्य एक परिमेय संख्या, अभी हमने बताया शून्य एक परिमेय संख्या है। क्या कहा गया, क्या शून्य एक परिमेय संख्या, हाँ, क्योंकि अभी एक बताया पी बटे, और इसे क्या पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहां पी और क्यू क्या पूर्णांक है। तो आप ये इसका सही कह रहा है कि जीरो बटा कितना, अगर हम लिखना चाहें इसमें जीरो, तो जीरो बटा एक ये क्या है, परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, हम लिख सकते हैं। P बटा इसको Q के रूप में लिख सकते हैं, देखो लिखा कि नहीं, जीरो बटे वन का मतलब P बटा Q, P का मान जीरो और Q का मान कितना वन, हाँ, बस इसका आंसर हो जाएगा, आसानी से आप निकाल लिया। चलिए दूसरा क्वेश्चन, तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। चलिए तो इसके पहले हम एक सूत्र आपको बता देते हैं कि परिमेय संख्या ज्ञात करना हो तो हम कैसे किसी संख्या परिमेय संख्या ज्ञात कर लेते हैं। इसका आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो इसका ले लीजिए, तो इसका आप ले लिए होंगे। अब हमें पढ़ते हैं कि अगर दो दिया गया है, दो परिमेय संख्याओं के बीच कैसे ज्ञात करें। अगर हमें ज्ञात करना हो ए और बी के बीच, ए और बी के ठीक, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक बीच की परिमेय संख्या, परिमेय संख्या। अगर हमें ज्ञात करना हो तो एक बटा दो ए प्लस बी, ये फार्मूला होता है। यानी अगर कोई भी संख्या आपको ज्ञात करना, परिमेय संख्या ज्ञात करना है तो एक सूत्र होता है दो संख्या ए और बी का। जैसे आपसे कह दिया जाए वन और टू के बीच की परिमेय संख्या, परिमेय संख्या अगर आपसे पूछा जाए तो क्या करोगे? देखो वन बाई टू लिखा, ए का मान कितना वन और बी का मान कितना टू हो जाएगा, जोड़ दो कितना एक बट्टा दो और ये तीन हो जाएगा, तो तीन एक के तीन बट्टा दो हो गया। तो आप तीन बटा दो देखो, अगर भाग करके देखोगे दो एक के दो और दो पंचे दस, देखो एक और दो के बीच में है एक दशमलव पाँच कहोगे हाँ, तो ये इनकी क्या है परिमेय संख्या है। तो ऐसे हम किसी को ज्ञात कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसका जो एक नया मेथड अभी सिखाते हैं क्योंकि ये तो बहुत बड़ा मेथड उसके लिए हो जाएगा, स्क्रीनशॉट आप ले लिए होंगे। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन पे अपने आते हैं। कह रहा तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्या ज्ञात करना है। आपको क्या करना है दूसरे नंबर का, कि दूसरा नंबर क्वेश्चन तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्या क्या ज्ञात करना है, छह परिमेय संख्या आपको ये ज्ञात करना है कि इनके बीच कितना छह परिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो अब हम कैसे ज्ञात करें इनके बीच छह परिमेय, तो याद रखना कितनी ज्ञात करना छह, ठीक, ये आपको याद रखना है। अब उनके लिए हम क्या करेंगे, तीन और चार के बीच के लिए यहाँ छः, छः एक में जोड़ो तो कितना है, अगर हम छः लिखा है छः में एक जोड़ो कितना सात हो जाएगा, है कि नहीं। तो आप क्या ले ले, तीन ले लीजिए, और तीन आप जानते हो कि इतना हम लिख सकते हैं, तीन बटा एक लिख सकते हो, लिख सकते हो कि नहीं। अब हमेशा याद है कोई छः कहा जाए तो उसमें क्या है एक जोड़ दो, छः प्लस वन बराबर कितना सात, जो आए इसके अंश और हर से गुणा करो तो ये हो जाएगा सात और ये गुणे कितना सात, तो गुणा कराइए सात त्रिक इक्कीस बटा सात। दूसरी संख्या चार ले लीजिए तो इसको भी तो लिख सकते हो चार बटा एक, कितने से गुणा करो वही सेम सात से, तो सात से इसमें गुणा कराए हर में भी, सात चौक कितना अट्ठाईस हुआ और बटे कितना सात। अब आपको क्या करना है, ये संख्या ले लेना इक्कीस बटा सात, ये ले लीजिए और क्रम से ऊपर वाली संख्या को अंश को बढ़ाते हुए, जैसे चाहिए इक्कीस के बाद कितना बाईस बटे सात सेम रहेगा। फिर देखो तेईस बटा कहाँ तक, यहाँ तक जाना तेईस बटे सात, फिर देखो चौबीस बटे कितना सात हो जाएगा।
फिर देखो पच्चीस बटे कितना, सात होगा, फिर छब्बीस बटे कितना, सात हो गया, और देखो सत्ताईस बटा कितना, सात हो गया, और कितना, अट्ठाईस बटा सात, ये हो गया। अब आपने देखा अगर हम इनको कट भी कर सकते हैं ना, कर सकते हो कि नहीं, सात इक्के सात, सात त्रिक इक्कीस, तो थ्री हो गया, और गिनते जाओ बाईस बटा कितना, सात, और लिख सकते हैं तेईस बटा कितना, सात, चौबीस बटा सात हो जाएगा, और पच्चीस बटा सात होगा, छब्बीस बटा सात होगा, और सत्ताईस बटा सात हुआ, और फिर कितना, सात चौक अट्ठाईस, चार हो गया। तो देखो आ गया कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः ज्ञात करना था। तो ऐसे ही जितनी संख्या है उसमें एक जोड़ के आप हमेशा निकाल लो, आंसर आ जाएगा। स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए, आप ले लिए होंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि थर्ड नंबर सेम ऐसे ही करना है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं, आंसर से कोई नहीं होगा कि आपका मैच नहीं करे, क्योंकि निकालने के बहुत सारे तरीके होते हैं, बस हम आसान तरीका सीख रहे हैं। कह रहा तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच के बीच पाँच परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तीन बटा चार और पाँच बटा चार बटे तीन का लिखते हैं। कह रहा है तीन बटा पाँच और कितना, चार बटे पाँच के बीच कितना, पाँच परिमेय संख्या, पाँच ज्ञात करना है। तो पाँच कैसे ज्ञात करते हैं, अभी हमने कहा पाँच था, पाँच में एक जोड़ो तो कितना बताइए, छः आ गया, छः ना। तो देखो लिख लो तीन बटा पाँच, ये कितने से गुणा होगा, क्योंकि हमने कहा पाँच ज्ञात करना था, एक जोड़ के छः हो गया, और पाँच बटा कितना छः, तो छः त्रिक अट्ठारह और छः पंचे तीस हो गया। आगे बढ़िए, फिर है चार बटा पाँच, फिर वही चीज़ चार गुणे कितना छः हो जाएगा, और पाँच गुणे कितना छः हो गया, छः चौको चौबीस और पाँच छः तीस। अब हमें मिल गया अट्ठारह को हम लिख लेते हैं अट्ठारह बटे कितना तीस। इसी के आगे से आप लिखना स्टार्ट कर दो, ऊपर वाली संख्या को बढ़ाते चले जाओ, अंश को नहीं। देखो उन्नीस बटा कितना तीस हो जाएगा, फिर बीस बटा तीस होगा, फिर देखो इक्कीस बटा कितना तीस होगा। ऊपर वाली संख्या बढ़ाना है और नीचे वाली संख्या को जैसे कि तैसे। और दूसरा हो जाएगा बाईस बटे कितना तीस हो गया, फिर देखो तेईस बटा कितना तीस हो जाएगा, फिर चौबीस बटे कितना तीस हो गया। आप देख लो हो गया कि नहीं, छः नंबर, एक दो तीन चार पाँच ज्ञात करना था, हो गया। अब इसमें जो अगर कट होते हैं यानी ऊपर नीचे से कट जाए तो उसको काट देते हैं। चलिए जो कट रहे हैं उसको काट देते हैं। आपने देखा इसको कट जाएगा कितने से, छः तिरिक अट्ठारह, छः पंचे तीस, तो तीन बटे पाँच, उन्नीस बटा तीस नहीं कटेगा, इसलिए ऐसे नोट कर दो।
देखो जीरो से जीरो कट गया तो दो बट्टा तीन हो गया, ऐसे लिख सकते हैं। ये भी कट जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन दाम तीस, सात बटे कितना दस हो जाएगा, ये दो से कट जाएगा ग्यारह हो जाएगा, ये कितना पंद्रह, तो ग्यारह बटे कितना पंद्रह हो जाएगा, तेईस बटा तीस कटेगा नहीं इसलिए ऐसे नोट कर देंगे, चौबीस भी कट जाएगा, छः चौको चौबीस और छः पंचे कितना तीस हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं चार बटा पाँच। ये हमें ज्ञात करना था कि पाँच इनके बीच ज्ञात करना था। तो ऐसे आपको कोई भी क्वेश्चन मिले, चाहे जितना नंबर कहा जाए, आसानी से ज्ञात करना। क्या करना, पाँच कहा जाए तो उसमें एक जोड़ के जो संख्या लिखी उसके अंश और गुणा करा दो। इसके बाद हर को समान रखते चले जाओ, अंश में संख्या को बढ़ाते हुए चले जाओ, तुरंत जैसे कि संख्या अगर कोई इसमें कैंसिल आउट होता है आंसर में तो काट दीजिए, नहीं होता तो आप आंसर छोड़ दीजिए। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्या लिखा हुआ है, दिए गए कथन को सत्य असत्य और बताइए कारण के उत्तर का अपने उत्तर दीजिए। यानी इसमें सत्य बताना और असत्य बताना है। तो अभी आप सीख ही चुके हो, इसमें हमें नहीं लगता है कि कोई समस्या होगी, लेकिन फिर भी हम बता देते हैं। प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या है। क्या कह रहा है, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या है। कहा गया इसमें प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या है। तो अभी हमने एक टेबल बनाया था, खोल के दिखाते हैं, आप ध्यान से देखो इसमें कौन गोला बाहर है, प्राकृतिक संख्या वाला कि पूर्ण संख्या। जब पूर्ण संख्या वाला बाहर है तो देखो अगर इसमें जितना देखा जाए कि ये पूर्ण संख्या वाला जो बाहर है इसके अंदर है कौन सा प्राकृतिक, तो यही कहा जाएगा प्रत्येक प्राकृतिक संख्या क्या है, पूर्ण संख्या है। ये क्या है, सत्य है, क्योंकि इनको तो अगर बड़ा वाला गोला छोटे में नहीं रख सकते हो, लेकिन प्राकृतिक संख्या बड़े वाले गोले में आ गया ना, जब ये बड़े वाले गोले में आ सके प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या के गोले के अंदर है, तो सभी प्राकृतिक संख्या क्या है, पूर्ण संख्या है। यानी वो अगला ऑप्शन जो है आपका वो सत्य है। तो हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि इसमें ये क्या है, सत्य है, यानी ये क्या है, सत्य है, क्योंकि प्रत्येक प्राकृतिक संख्या प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या पूर्ण संख्या है। चलो फिर से आते हैं उसी गोले पर, क्योंकि वहीं से मेरा आंसर निकल रहा है। क्या कहा गया कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या है। क्या आप देखो पूर्णांक ये है, ये पूर्ण संख्या, ये बड़ा वाला गोला छोटे वाले गोले में आ जाएगा? कहोगे नहीं, क्योंकि ये बड़ा सा है, इसमें हम फिर रखना चाहे तो उसको नहीं रख सकते। तो ये क्या है, यानी प्रत्येक जो पूर्णांक होगा वो पूर्ण संख्या नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें देखो minus one, minus two, minus three, minus four पूर्ण संख्या में नहीं आता, इसलिए क्या होगा, ये नहीं होगा। तो हम लिख सकते हैं ये वाला ऑप्शन क्या होगा, इनकरेक्ट यानी असत्य होगा। तो इसको लिख सकते हो ये क्या है, असत्य है। क्यों असत्य है? क्योंकि इसमें पूर्णांक एक पूर्ण संख्या, प्रत्येक पूर्णांक अपूर्णांक में क्या होता है, डब्लू में पूर्णांक जो डब्लू में जो होता है minus one not equal to minus one minus two minus three, ये सब क्या होता है, नहीं आता है। जब आता ही नहीं तो ये हमारा क्या हो जाएगा कि असत्य हो। प्रत्येक परिमेय एक पूर्ण संख्या होती है, प्रत्येक परिमेय एक पूर्ण संख्या होती है, प्रत्येक परिमेय एक पूर्ण, तो पूर्ण संख्या भी हमने बताया कौन सा, zero one two three four five, लेकिन परिमेय संख्या क्या एक बटा दो जो होगा वो एक यहाँ पर क्या होगा, पूर्ण संख्या होगा, नहीं होगा। ये हम लिख सकते हैं कि इसमें नॉट बिलोंग्स टू डब्लू, ये क्या है, इसमें नहीं आता है, एक बटा दो नहीं आता, इसीलिए क्या है एक बटा दो, पाँच बटा दो, कुछ भी ले लो, एक ऑप्शन हमने ले लिया, इसलिए भी ये क्या है, असत्य, तो ये आपका असत्य हो जाएगा। तो आपको समझ में आ चुका कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आप परिमेय संख्या पढ़ लिए, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आप परिमेय संख्याओं को लेकर। तब तक आप पढ़ते रहिए और अच्छे से समझते रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब करिए, वीडियो देख लें। Thank you so much.